किसान साथियों, ये जो आप engine देख रहे हैं, ये engine है 20 साल पुराना और आज इस video के Madhyam से मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन जानकारी देने वाला हूँ प्रैक्टिकली नॉलेज के हिसाब से। जैसे कि यदि हम अपने खेत की सिंचाई करते हैं और सिंचाई करते समय इस engine टैंक में डीजल ख़त्म हो जाए और ये engine ऑटोमेटिकली अपने आप ही बंद हो जाए और बंद होने के बाद हम दोबारा से इसमें डीजल भरें और स्टार्ट करें, यदि engine start नहीं होता है तो क्या करें। बता दें दोस्तों, engine start इसलिए नहीं होता है, सारा डीजल ख़त्म होने के बाद जब दोबारा से डीजल भरते हैं तो ये डीजल पाइप है, इसमें एयर फंस जाता है, इस कारण ये engine start नहीं होता है। और बता दूं किसान भाइयों, ये वीडियो उन भाइयों के लिए मैं बना रहा हूं जिन्हें बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, फर्स्ट टाइम engine खरीदते हैं और ये घटना उन लोगों के साथ घट जाती है तो वो एकदम से हड़बड़ा जाते हैं, घबरा जाते हैं, पता नहीं engine में क्या हो गया, और एकदम से मिस्त्री को बुलाते हैं, मैकेनिक को बुलाते हैं और पैसे देकर सही करा लेते हैं। तो इसमें कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं, आवश्यकता नहीं है, इसमें बस एक मिनट का काम है। आप इस video को अंत तक देखते रहिएगा, मैं आपको आसानी तरीके से बता देता हूं। तो चलिए दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है सत्या, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Satya support. देर ना करते हुए शुरू करते हैं। दोस्तों ये है engine का हत्ता, इसको पहले ही इसमें फंसा लेते हैं और ये है पेचकस और ये रहा एयर स्क्रू। जब भी engine में एयर फंस जाए तो इस तरह से इस स्क्रू को घुमाएंगे और यहाँ से आयल थोड़ा निकाल देंगे और इस तरह से घुमाएंगे, इस तरह से व्हील को घुमाएंगे धीरे धीरे और यहाँ से जो आयल निकलेगा, आयल के साथ एयर निकल जाती है और थोड़ा आयल निकाल करके आप इसको इस तरह से फिर कस दें अच्छी तरीके से। और कसने के बाद जब आप हैंडल लगाएंगे engine में तो आसानी से एकदम से स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आजकल तो कुछ engine ऐसे आ रहे हैं, यहाँ पाइप दिया गया है तो पाइप के नीचे स्क्रू दिया गया है, वहाँ से भी एयर निकल जाती है। ये है पुराना engine, तो इसमें स्क्रू दिया गया है, यहाँ स्क्रू लगाकर अच्छी तरीके से थोड़ा सा आयल निकाल देंगे, आयल के साथ में एयर निकल जाएगी और आपका engine start हो जाएगा। तो दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।